हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं राजन नाथ, the Libra journalist. आज के इस एपिसोड का टाइटल है distraction, the checkmate move. अब ये मूव किसका है? BJP का। BJP का मूव जो दो हज़ार चौदह से अब तक BJP बहुत ही स्मार्टली इस मूव को चलाती हुई आई। अब इससे पहले कि हम इस मूव के बारे में बात करें, सबसे पहले आपको बताते हैं कि हाल ही में ऐसा इतना भी क्या बड़ा हो गया कि मैं यहां पर इस वीडियो को लेकर आपके सामने मौजूद हूं। जब पंजाब में एक पॉलिटिकल धमाका देखने को मिला। धमाका यह था कि आम आदमी पार्टी के एम पी और एम एल ए दोनों पार्टी छोड़ के भाजपा में शामिल हो गए। जी हां, जलंधर के ही एम पी Sushil Kumar Rinku और जलंधर वेस्ट के एम एल ए Sheetal angural अपनी पार्टी को छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए और पंजाब की सियासत को हिला के रख दिया। जिनको इस खबर की जानकारी नहीं थी वो चौंक गए, वो शॉक हो गए कि ऐसा भी कैसे हो सकता है। उससे पहले एक धमाका और देखने को मिला जब कांग्रेस के एम पी Ravneet Bittu भी पार्टी में शामिल हो गए भाजपा में और कांग्रेस को अलविदा कह दिया। तो ऐसे धमाके तो बहुत हुए, लेकिन इसका distraction the checkmate move से क्या लेना देना है, हम आपको बताते हैं। दरअसल अगर मैं ये कहूं कि Sushil Kumar Rinku और Sheetal angural का भाजपा ज्वाइन करना Arvind Kejriwal के अरेस्ट से जुड़ा हुआ है, तो क्या आप इस पर विश्वास करेंगे? शायद नहीं करेंगे। लेकिन मेरे पास इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक थ्योरी है। अब एक थ्योरी है, अब ये प्रैक्टिकल कितना सच है ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन मेरी एक थ्योरी है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। जी हां, लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में अब बस कुछ ही समय बचा है और इस दौरान हर कोई जानता है कि आम आदमी पार्टी भाजपा का एक कड़ा मुकाबला मानी जा रही है, एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन मानी मानी जा रही है। अब ऐसे में आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal का अरेस्ट होना पार्टी के लिए एक सॉलिड झटका तो था, लेकिन एक distraction, the checkmate move भी था। Arvind Kejriwal के गिरफ्तार होने से पहले आम आदमी पार्टी पंजाब और दिल्ली में अपना गढ़ जमा चुकी थी और यहां पर पार्टी वर्कर्स में या पार्टी के लीडरों में पूरी एकता दिखाई दे रही थी। अब जाहिर सी बात, आपने वो कहानी तो सुनी होगी जिसमें एक बुजुर्ग पिता अपने चार बच्चों को अपने एक एक डंडी देता है हाथ में, जिसमें और उनको बोलता है कि आप इसको तोड़ के दिखाएं, तो आराम से तोड़ते हैं। फिर वही चार डंडियों को एक साथ तोड़ने के लिए तो वो नहीं तोड़ पाते। यानी कि यूनिटी की वही पुरानी कहानी जो, जो हमें स्कूलों में पढ़ाई गई। तो अब इस कहानी का रियल लाइफ में क्या लेना देना है? जी हाँ, बिल्कुल लेना देना है, क्योंकि Arvind Kejriwal के अरेस्ट होने के बाद जहां आम आदमी पार्टी की पंजाब की ताकत और दिल्ली की ताकत एक हो गई, वहीं कुछ एक आधे Sushil Kumar Rinku और Sheetal angural जैसे एम पी या एम एल ए पीछे रह गए, जिनको लिहाजा भाजपा ने मौका देखते ही अपनी टीम में ले लिया। अब इनके टीम के आने के बाद नो डाउट पंजाब में भाजपा का तो स्ट्रांग होल्ड बन गया, लेकिन पंजाब में आम आदमी पार्टी को एक बड़ा झटका लग गया।
तो हुआ ना the distraction, the checkmate move. लेकिन चेकमेट एक बड़ा वर्ड है, I know, लेकिन मैं इस वर्ड को जस्टिफाई करने की पूरी कोशिश करूंगा आप इस वीडियो के एंड तक, तो बने रहिएगा। अब distraction, the checkmate move ये है क्या? दरअसल BJP का एक मास्टर स्ट्रोक रहा है हमेशा से DISTRACTION. इसकी शुरुआत होती है जब Supreme Court ने इलेक्टोरल बॉन्ड्स को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया था। जहां उसके बाद से सभी लोगों में कई ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं ये सदी का सबसे बड़ा स्कैम तो नहीं। अब इस पहेली को जहां लोग सुलझाने की कोशिश कर ही रहे थे, उसी दौरान BJP ने एक DISTRACTION यानी कि स्टेप वन खेला। स्टेप वन क्या था? स्टेप वन था पेट्रोल और डीजल के दाम को दो रुपए कम कर देना। अब इस DISTRACTION से उतना फर्क पड़ा नहीं, यानी कि लोगों में चर्चा फिर भी बनी रही इलेक्टोरल बॉन्ड्स को लेकर, क्योंकि Supreme Court लगातार एस बी आई बैंक को लथाड़ रहा था और उनसे बार बार इलेक्टोरल बॉन्ड्स का डाटा मांग रहा था। अब आता है स्टेप टू, क्योंकि स्टेप वन फेल हो गया। स्टेप टू क्या था? स्टेप टू था Arvind Kejriwal का सीधे सीधे अरेस्ट होना। जी अब ये एक DISTRACTION मूव क्यों है, ये बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन इसका जवाब दिल्ली हाईकोर्ट में आज सुनवाई के दौरान Arvind Kejriwal के वकील सिंघवी ने दिया, जिन्होंने बहुत क्लियरली इस चीज पर जोर डाला कि Arvind Kejriwal का अरेस्ट होना अभी ही जरूरी क्यों था। ये उनका कहना है कि ये जो मामला है वो दो हज़ार बाईस का था और वहीं जो पहला समन भेजा गया था वो अक्टूबर दो हज़ार तेईस में भेजा गया और अरेस्ट जो है वो दो हज़ार चौबीस में किया जा रहा है, वो भी तब जब इलेक्शंस पास में है। जहां अगर देखा जाए तो उनका अरेस्ट बिल्कुल तब आया जब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट भी लागू हो गया और इलेक्शंस की डेट्स भी अनाउंस कर दी। और इस दौरान Arvind Kejriwal का बाहर आ पाना मुश्किल तो लग रहा है, लेकिन यह भी नहीं पता कि अभी आगे वो मुख्यमंत्री रहेंगे या नहीं। फिर आता है स्टेप थ्री। स्टेप थ्री क्या था? जी हां, आम आदमी पार्टी के लोगों को उठाकर अपनी पार्टी में शामिल कर लेना, जिसके तहत भाजपा ने Sushil Kumar Rinku और Sheetal Angural को पार्टी में ज्वाइन किया और पंजाब आम आदमी पार्टी को दिया एक बहुत बड़ा झटका, जिसके बाद जो यूनिटी दिल्ली और पंजाब में तब भी बनी हुई थी, शायद अभी भी बनी हो, लेकिन उसको थोड़ा सा तो फर्क पड़ेगा क्योंकि अब फोकस वापस से पंजाब की आम आदमी पार्टी अपने पंजाब पर करेगी और दिल्ली की आम आदमी पार्टी दिल्ली पे। तो अब ये जो DISTRACTION की थ्योरी है वो कैसे कामयाब है? देखिए, Electoral Bond से शुरू हुआ ये जो DISTRACTION थ्योरी था वो खत्म तो Sushil Kumar Rinku पर जाकर हुआ है, लेकिन इस दौरान हर स्टेप ने BJP को फेवर दिया है। अब वो कैसे दिया है? स्टेप वन था Electoral Bond की जो कंट्रोवर्सी थी उसको छुपाने के लिए पेट्रोल डीजल के भाव सस्ते करना। हालांकि इतना इंपैक्टफुल ये फेवर नहीं किया BJP को, लेकिन जो स्टेप टू था यानी कि Arvind Kejriwal का अरेस्ट, वो इनके फेवर में जरूर जा रहा है, क्योंकि लोगों का भी मानना यह है कि अब अगर Arvind Kejriwal पार्टी को लीड करने के लिए होंगे ही नहीं तो क्या पता आम आदमी पार्टी को उतने वोट पड़े जितने वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं या नहीं। फिर स्टेप थ्री था Sushil Kumar Rinku और Sheetal Angural को पार्टी में लेकर आना, तो वो भी बिल्कुल कारगर साबित होगा, क्योंकि जहां पंजाब भाजपा ने यह अनाउंस करा है कि वो तेरह सीटों पर खुद चुनाव लड़ेंगे, वहां पर ऐसे लीडरों का उनकी पार्टी में आना जाहिर सी बात है एक पार्टी को स्ट्रॉन्ग करता है पंजाब में, जहां पर वो हमेशा से वीक रहे हैं। वहीं जो स्टेप हमारा वन था पेट्रोल डीजल के रेट कम करना, वो भी कहीं ना कहीं फायदा करेगा, क्योंकि बहुत से ऐसे भक्त हैं जिनको दो रुपए की रिवायत भी बहुत बड़ी रिवायत लगती है। Distraction एक बहुत ही सोची समझी सटीक चाल, वो चाल जिसका अभी तक किसी के पास कोई तोड़ नहीं मिला। अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट के जरिए अपनी बात जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।